नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। क्या आपको लगता है कि एक ही नेतृत्व लगातार विजय की गारंटी ले सकता है? क्या झारखंड और महाराष्ट्र में भी वही परिणाम होंगे जो हाल ही में हरियाणा विधानसभा चुनाव में देखने को मिले? केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान को तो इसमें कोई संदेह नहीं है। उन्होंने गुरुवार को एक ऐतिहासिक दावा करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा झारखंड और महाराष्ट्र में भी हरियाणा जैसी शानदार जीत हासिल करेगी। हरियाणा विधानसभा चुनाव में भाजपा की लगातार तीसरी जीत को चिराग पासवान ने ऐतिहासिक करार दिया है। चंडीगढ़ में हरियाणा के भावी मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने के लिए पहुंचे चिराग पासवान ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि यह भाजपा के लिए एक ऐतिहासिक जीत है। हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हरियाणा में भाजपा ने लगातार तीसरी बार जीत हासिल की है। उन्होंने इस विश्वास को भी प्रकट किया है कि 23 नवंबर को होने वाले झारखंड और महाराष्ट्र चुनाव में भी भाजपा को उसी तरह की विजय प्राप्त होगी। जी हां, चिराग पासवान ने कहा कि उसके बाद दिल्ली और बिहार में भी चुनाव होंगे और वहां भी NDA की जीत तय है। कांग्रेस का फिर से उभरना अब लगभग असंभव है। शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और अन्य प्रमुख नेता उपस्थित थे। इस अवसर ने भाजपा के नेतृत्व में NDA की एकजुट और ताकत को भी दर्शाया है। समारोह के बाद चंडीगढ़ में NDA की एक महत्वपूर्ण बैठक भी आयोजित की गई थी, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाग लिया था। वहीं आपको बता दें कि इस बीच नायब सिंह सैनी को हरियाणा भाजपा विधायक दल का नेता चुना गया है। उन्होंने गुरुवार को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने से पहले पंचकूला स्थित वाल्मीकि मंदिर में पूजा अर्चना की। इस पूजा के माध्यम से सैनी ने महर्षि वाल्मीकि की जयंती के अवसर पर भगवान वाल्मीकि को श्रद्धांजलि अर्पित की और समाज को एकता और सुधार का संदेश भी दिया है। जी हाँ, नायब सिंह सैनी ने अपने शपथ ग्रहण के अवसर पर कहा कि यह मेरा सौभाग्य है कि मुझे भगवान वाल्मीकि के चरणों में पूजा करने का अवसर मिला है। महर्षि वाल्मीकि ने समाज में व्याप्त बुराइयों को समाप्त करने के लिए अद्वितीय कार्य किए और मुझे खुशी है कि आज मैं उनके आदर्शों को स्मरण कर रहा हूं। सैनी ने अपनी सरकार के बारे में बोलते हुए कहा कि यह डबल इंजन सरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मिलकर हरियाणा को तेज गति से विकास की राह पर ले जाएगी। आगे उन्होंने ये भी कहा है कि भाजपा की नीतियों के कारण ही हरियाणा के लोगों ने इसे सरकार पर भरोसा जताया है। आपको बता दें कि सैनी ने हरियाणा की जनता का धन्यवाद भी किया और ये भी कहा कि राज्य में अब लोग बिना किसी खर्च या पर्ची के सरकारी नौकरियां पा रहे हैं, जिसने युवाओं में विश्वास पैदा किया है।
उनका यह बयान भाजपा के शासन में पारदर्शिता और अवसरों की उपलब्धता को भी दावे का बल देता है। वहीं इस प्रकार हरियाणा विधानसभा चुनाव की यह जीत भाजपा के लिए सिर्फ एक और जीत नहीं है, बल्कि यह एक ऐसे भविष्य की ओर संकेत करती है जहां भाजपा लगातार अपने राजनीतिक वर्चस्व को कायम रखने के लिए काम कर रही है। चिराग पासवान का यह विश्वास है कि झारखंड, महाराष्ट्र, दिल्ली और बिहार में भी NDA विजयी होगी। केवल एक राजनीतिक बयान नहीं है, बल्कि भाजपा के नेतृत्व में NDA की बढ़ती ताकत का प्रतीक भी है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते हैं news 24। धन्यवाद।